इस बीच बड़ी ख़बर आपको बता दें नाभा जेल प्रेक मामले में बड़ी भूमिका निभाने वाले सुलाखन सिंग को पांच दिन की पुलिस रिमान पर भेश दिया गया है सुलाखन सिंग को नाभा जेल ब्रेक मामले में नवा शेहर पुलिस ने गिरफतार किया था पुलिस को उमीद है कि अब इस मामले में और भी कई हैं जानकारी मिलेगी और इसे कबर बजादा जानकारी के लिए हरपीद धालिवाल मेरे सही होगी में साथ जुड़ गए हरपीद और क्या कुछ जानकारी आपके पास मौनिका जो नाबा जेल ब्रेक हुआ था उसमें आप जानते हो कि दो आंतकवादी और चार गैंक्स्टर को लेकर यहां से गैंक्स्टर शर्याम गोलियां चलाते हुए निकल गए थे तो उसके बाद लगातार पुलिस के लिए और पंजाब सरकार के लिए यह सभी लोग सरदर्दी बने हुए थे एक के बाद एक इनकी दर्वकड हो रही है तो अब जो सबसे अपॉर्टेंट है वो सुलक्षन जिसको बबबर भी बोलते हैं पुलिस ने कल उसको दबोच लि पुलते हैं कि सुतरधार था यह वो बंदा था जो पुलिस की वर्दी में था एसी की बंती इसने पहनी हुई थी और यह भी माना जाता है कि जब नाबा जेल पर एक हुई तो यह सबसे पहले फाइरिंग करने वाला यही व्यक्टी था सो सबसे ज्यादा एपॉर्टन गैं पुलिस का स्टाइल होता है मौनिका कि उनको काफी सारी चीज़ें के पास होती है लेकिन मीडिया को वह साफ नहीं करती मीडिया को बताते तक नहीं है लेकिन यह माना जरूर जा रहा है कि जिस तरह से पिछले दिनों विक्की गॉंडर के साथ चार उसके साथ ही जाने में काम जाव होती नजर आ रही है शुक्रिया हर पेट फिलाल इस तमाम जानकारी के लिए तो नाभा जेल प्रेक मामले में बड़ी भूमी का निभाने वाले सुलखन सिंग को पांच दिन की पुलिस रोमान पर भेजा गया है कल नवा शेहर पुलिस ने सुलखन सिंग क को बस्टान से गिरफतार किया था